हेलो फ्रेंट, वेलकन टू माई चैनल, मैं हूँ आपका होस्ट और दोस्ट अमित कुमा सिंग, आज मैं आपको पांच न्यू लिस्टेट कंपनी बताऊंगा, जो आगे चलके लाचकेप कंपनी बन जाएंगी, तो आप लोग इन पांचों कंपनी में पैसा लगाईएगा, जो भी पैसा लगाईएगा, और लाउंग ट्रम के लगाईएगा, रातो रात ये पांचों कंपनी, लाचकेप कंपनी नहीं बन जाएंगी, समय लगेगा, 10-15 साल लगेंगे, और इसमें से कोई एक कंपनी भी बड़ा मल्टिवेश टॉक बन गया, तो भाई आप बहुत ब 10 सालों में ये एक पहुत बड़ा मल्टिवेश टॉक बन जाएगा, लाचकेप कंपनी बन जाएंगी, और जो नियू लिस्टेट कंपनी है, उसमें तो पैसा बनता ही है, 10 में से 8 कंपनी में तो पैसा बनता ही है, तो आप लोग पैसा लगाईएगा, और 2-4 मेहने के लिए पैसा मत लगाईए, लक्षमी और्गेनिक में, अगर 2-4 मेहने में बड़ा पैसा बनता भई, तो आज के रेट में सभी लोग करोड़ पती, अरपती बन जाते हैं, और हम जो वीडियो बनाते हैं, 10-15 सालों के लिए बनाते हैं, 2-4 मेहने के लिए, 2-3 सालों के लिए वीड लक्षमी और्गेनिक अभी कोई बहुत बड़ी कंपनी नहीं है, 7-1000 कोड का मार्केट कैप है, यही कंपनी आगे चलके लाच कैप कंपनी बन जाएंगी, और केमिकल सेक्टर में तो रेटर्न मिलता ही हैं, आप लोग को पता हैं ही, और आप लोग इस कंपनी की ऑफिसल वे करवाना है, वो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं यहाँ प्रणेक्ट नंबर दे रखाऊं, टेली ग्राम जॉइन करना चाहते हैं, तो टेली ग्राम भी जॉइन कर सकते हैं, मैं कोशिस करूँगा भाई, आपको अच्छा से अच्छा पोटफूलिय बना के देने का क्योंकि इस कंपनी का IPO जो आया था वो 15 मार्च 2021 को आया था 130 रुपया के प्राइस पर आया था और भाईया मैं इस कंपनी पे वीडियो IPO से ही बना रहा हूं ज्यादा तर जो मैं मल्टिवाय स्थॉक आप लोग को बताता हूं वो मैं IPO से ही बताना स्टार्ट कर देता हूं तो देखो one month में टान है वह 11.36% एने शंचcción का टान है 2.68% एने वन बीक में देखे लो फई वन बीक में 5.51% एनें सेंसो टान है 3.22% एने वन टे में देख लो वन टे में में 151% एने सेंसो टान है माइने जिलो 3.32% एने तो आप लोग लच्छमी और। इन्डेस्टी में पैसा लगाई है बहुत ही अच्छी कंपनी है आप लोग इस कंपनी पैसा पहले से लगा के रखा है तो भाया सेल मत कीजिएगा आगे चलके यह बहुत बड़ी कंपनी बन जाएंगी और आप लोग इस समय किसी भी केमिकल कंपनी को सेल मत कीजिए आपको प जाएगी और पैसा तो वह लॉंग्टरम ही बनता है जब तक आप खरीद के भूलिये करने आपका बड़ा पैसा कभी नहीं बनेगा कोई कमपनी थोड़ा रिटन बनाके देगा तो कोई कमपनी थोड़ा कम रिटन बनाके देगा लेकिन आपको रिटन मिलेगा तो आप लोग 25 50% 100% प्राफिट लेके निकल लिये मत 25-50% 100% प्राफिट बनाने से कुछ नहीं होता है सेर मार्केट में आए हो तो हजार दो हजार पांच हजार एक लाग रिटन बनाने के बारे में सूचिए और एक लाग परसन रिटन रात और रात नहीं बन जाएगा इसमें समय आपका पैसा उतना ही बनेगा और कंपाउंडी का इफादा मिलेगा दूसरी जो मैं कमपनी चूच क्या हुआ उसका नाम है हैपिएस माइंड आइटी सेक्टर की दमदार कमपनी है और ये एक बहुत बड़ा मल्टिवाश टॉक है इस कमपनी में आप जितना चाओ उतना प वीडियो बनाता हूँ आप लोग को मैं बोलता हूँ कि दिल खोल के पैसा लगाईए लेकिन आप सभी कमपनी में दिल खोल के पैसा नहीं लगा सकते हो जिस कमपनी का बैलेंस सीड मजबूत है पर मोटर अच्छ है उसी कमपनी में आप लोग दिल खोल के पैसा लगा सकते ह आप लोग दिल खोल के पैसा कहां लगाते हैं येस बैंक में फेडरल बैंक में बोड़ा फोन में कोल इंडिया में तो आप जैसी कंपनी खरीदोगे न वैसा ही आपको रिटरन भी मिलेगा बहुत सारी लोग बोलते हैं कि हैपेस्ट माइन बहुत चला हुआ स्टॉक है करेक् आपके बोलाओं कि हैपेस्ट माइन अगला भी पूरो है जिसमें आप लोग दिल खोल के पैसा लगाईए लेकिन आप लोग उस समय भी बोल रहे थे कि करेक्शन होगा तब जाके पैसा लगाऊंगा तो वही आप लोग करेक्शन के इंदजार करते रह जाएगा और ये 5,000 का भी हो जाएगा आपको अगर हैपेस्ट माइन अच्छी कम भी लगती है तो पैसा लगा दीजिए और जब करेक्शन भी होता है तो आप लोग पैसा नहीं लगाते हो और भी करेक्शन होने का इंतजार करते हो आप 10% उपरी खरी लीजेगा तो क्या दिक्कत है क्या है पेस्ट माइन आगे चलके लाच केप कमपनी नहीं बनेगा बनेगा आप समय दीजेगा तभी तो बनेगा आप लोग किसी स्टॉक में पैसा कब लगाते हैं जब स्टॉक चल जाता है बड़ा मल्टिवे स्टॉक बन जाता है तब जाके आप लोग पैसा लगाते हैं बजास देखके पैसा लगाती हूँ, मैं तो कब से चिला रहा था, कि बजास फैनेंस 6,000 का हो जाएगा, बुल मार्केट है, निफ्टी में मैं बड़ा बड़ा टार्गेट भी दे रहा था, और जो टॉक की कमपनी है, उसमें अगर आप पैसा लगाने से डरते हूँ, तो भाई आप सेर मार्केट से कभी भी पैसा नहीं बना सकती हूँ, जो टॉक की कमपनी है न, वो आज नकल रिटन बना के देगा ही, बजास फैनेंस यहां से 12,000 का भी हो जाएगा, बजास फिंसब 30,000 का भी हो जाएगा, देखते देखते, और आप लोग सोचते रह जाओगे, कि पैसा क लोग को लगेगा, कि बहुत चला हुआ स्टॉक है, बहुत चला हुआ स्टॉक है, अब कितना चलेगा, बजास फैनेंस, सत्रा सोर पैसे, छे जार का हो गया, अब कितना चलेगा, बजास फैनेंस, बजास फैनेंस, बजास फैनेंस, हैपिस्ट माइन, एस्टरल पाइप, इ कुछ दिन पहले भाई मैं ने करेणा वो मुझसे कॉंटरेट कर सकते हैं मैं यहां पर नंबर दे रखाँ हूं उसकर टेले ग्राम जोइन कर सकते हैं मैं कोसिक्ष करूँग। आपको अच्छा अच्छा पोट्फोलिय बना के देने का कॉंट्रेट कीजिए मुझसे पेड सर्विस चाहिए तो है पीस्ट माइंड अब तक की स्टाफ से टर्ण बना के दे चुका है वो मैं आप लोगों को दिखाना चाहूंगा तो भी यहाँ पे 10 साल का टर्ण नहीं सो करेगा तीन साल के टर्ण नहीं सो करेगा क्योंकि इस कंपनी का IPO जो आया था वो साथ सितंबर 2020 को आया था 166 रुपया के प्राइस पर आया था मैं इस कंपनी वे वीडियो IPO से ही बना रहा हूं तो देखो एक कंपनी year to date में कितना अलिटर्ण बना आके दिया है तो देखो year to date में टाया थाmosus have तो आपने पैसा लगाईए आगे चलके एक बहुत बड़ी कंपनी बन जाएंगी तीसरी जो मैं कंपनी चूच क्या हूं उसका नाम है रोसारी बायोटेक ये एक टैनिकल सेक्टर की कंपनी है फंडामेंटल बाइज बहुत ही स्ट्रोंग कंपनी है इस कंपनी में आप बड़ा पैसा भी लगा सकती हो मैं खुद भी इस कंपनी में पैसा लगा के रिका हूं लिस्टिंग के दीनी खरीद लिया था तो आप लोग भी इस कम्पनी में पैसा लगाईए रोसारी बायोटेक अभी कोई बहुत बड़ी कम्पनी नहीं है आप यहां पे मार्केट कैप देख सकते हो 7,696 तो भी आभी 10,000 कोड का भी मार्केट कैप नहीं है लेकिन आने वाले सालों में रोसारी बायोटेक का मार्केट कैप 50,000 कोड का हो जाएगा 1,000,000 कोड का हो जाएगा और 10,15 सालों में तो 2,000,000 कोड का भी हो जाएगा चौती जो मैं कम्पनी चूच कहाँ है उसका नाम है स्टॉप क्राप्ट ये भी एक बहुत बड़ा मल्टी वैस्टॉक है स्टॉप क्राप्ट का फेमस जो ब्रांडे वाई वो पीजन है और ये कम्पनी करती क्या है आप स्क्रीन पे देख के समझ सकते हो आप यहाँ पे पोड़क्ट में देख सकते हो प्रेशर कुकर नॉन स्टीक कुक बियर मिक्चर ग्लाइंडर चीमनी एलेरी लाइट्स का भी इनका बिजनेस है तो कम्पनी बहुत ही अच्छी है पैसा लगाईएगा तो आपका पैसा बनेगा स्टॉक क्राप्ट का प्राइस पांच-दस हजार भी हो सकता है आराम से और ये सब स्टॉक भाई धीरे-धीरे करके उपर ही जाएगा नीचे नहीं आएगा अभी कोई बहुत बड़ी कम्पनी भी नहीं है पचीस-चब्बीस सो क्रोड का ही मार्केट कैप है स्टॉक क्राप्ट लिम्टेड अब तक किस्टा से टन बना के दे चुका है 385 रुपया के प्राइस पर आया था और मैं इस कम्पनी पे 600-700 रुपया से वीडियो बना रहा हूँ तो देखो ये कम्पनी वन मन्त में कितना टन बना के दिया है तो देखो वन मन्त में टन है वो 10.29 परसेट अन है सेंसो टन है 2.68 परसेट अन है कम्पनी बहुत ही अच्छी है ये सब कम्पनी का सेर खरीदोगे भाई तो आपको कभी भी नुकसान नहीं होगा धीरे धीरे करके ये सब स्टॉक उपर ही जाएंगे और अभी 25-26 करोड का ही मार्केट कैप है तो कोई बहुत बड़ी कम्पनी भी नहीं है ये भी कम्पनी आने वाले सालों में बहुत बड़ा मल्टी वैस्ट अग बन जाएगा उस दिन पहले इस कम्पनी का लिस्टिंग हुआ है धामाकेदार लिस्टिंग हुआ है आप लोग को इस कम्पनी का सेर आईप्योग मिला है वो मुझसे कॉंटेक्ट कर सकते हैं मैं यहां पे कॉंटेक्ट नमर दी रखाऊं टेलिग्राम जॉइन करना चाहते हैं तो टेलिग्राम भी जॉइन कर सकते हैं मैं कोसिस करूँगा भाई आपको अच्छा से अच्छा पोटफोलिय बना के देने का contact कीजिए मुझसे paid service चाहिए तो और देखी ये सब company पैसा लगाई है आप ये मज़ सूचिए कि ये stock बहुत महेंगा है 2000 रुपय का share है 2000 रुपय के उपर का share है तो मैं पैसा नहीं लगाऊँगा बहुत साई लोग क्या करते हैं कि अलकल मैंसे पैसा ही लगाते है उनको बहुत महेंगा stock लगता है तो भाई आप लक्षमी औरगेनिक को भी खरी दिए ये सो इंडेस्ट्री को भी खरी दिए और अलकल माइन्स को भी खरी दिए नवीन फ्लोरो को भी खरी दिए SRAF को भी खरी दिए stock का price कुछ भी हो सकता है 2000 भी हो सकता है 500 भी हो सकता है 500 भी हो सकता है आप लोग stock का price देखे decision मत लीजिए company का business को देखिए balance sheet को देखिए 2000 पै का stock है तो नहीं खरी दूँगा 100 पै का stock है तो खरीद लूँगा ये कौन सा भी तरीका है अब 2000 पै का एक ही stock खरी दिए क्या दिक्कत है अब इस company का market cap इतना है 4700 क्रोड का है बहुत जल इस company का market cap 10,000 क्रोड का हो जाएगा और आपको पता भी नीचे लेगा और जो महगा stock है भाई न और भी महगा होता ही चला जाता है और जो भी महगी company है 10 में से 8 में पैसा बनता ही है आप लोग को मिलने पाएगा आप लोग quality company पैसा लगाए तभी जाकर आपका पैसा बनेगा long term में धन्यवाद